हेलो दोस्तों, STOCK MARKET STV के इस नए वीडियो में आप सभी का स्वागत है। दोस्तों, आज हम Nifty50 के उन पांच स्टॉक्स के बारे में बात करने वाले हैं जो इस हफ्ते सबसे ज्यादा प्रॉफिट में गए हैं और साथ ही साथ ये भी जानने की कोशिश करेंगे कि आने वाले समय में इन स्टॉक्स में कैसी रणनीति रखनी चाहिए। इसके साथ ही आपसे इतना अनुरोध है कि आप इस वीडियो को पूरा देखें और अंत तक देखें।
इससे पहले कि हम आगे बढ़े, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को प्रेस करें ताकि आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके। इसके साथ ही अगर आपको यह वीडियो पसंद है और यह जानकारी पूर्ण लगता है तो इस वीडियो को लाइक, कमेंट और शेयर करें।
तो इस हफ्ते का हमारा पहला स्टॉक Eicher Motors लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 12 अप्रैल 2024 को चार हजार तीन सौ दो रुपए और 25 पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में छह दशमलव सात दो परसेंट यानी कि दो सौ इकहत्तर रुपए बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई चार हजार तीन सौ बयासी रुपए और अस्सी पैसे है और बावन वीक लो तीन हजार एक सौ छप्पन रुपए और पंद्रह पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में तीन हजार आठ सौ छियासी रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence चार हजार तीन सौ नवासी रुपए और पचहत्तर पैसे, इसका दूसरा resistence चार हजार चार सौ चौवन रुपए और दस पैसे और इसका तीसरा resistence चार हजार पाँच सौ अठारह रुपए और पचास पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा चार हजार दो सौ छह रुपए और पचास पैसे, इसका दूसरा support होगा चार हजार सत्तानवे रुपए और पचपन पैसे और इसका तीसरा support होगा तीन हजार नौ सौ अट्ठासी रुपए और पचपन पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा दूसरा स्टॉक Hindalco Industries लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 12 अप्रैल 2024 को पाँच सौ अट्ठानवे रुपए और पैंसठ पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में पाँच दशमलव शून्य दो परसेंट यानी कि अट्ठाईस रुपए और साठ पैसे बढ़ा है।
स्टॉक का बावन वीक हाई छह सौ बीस रुपए और पचास पैसे है और बावन वीक लो तीन सौ सत्तानवे रुपए और अस्सी पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में पाँच सौ सड़सठ रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence छह सौ दस रुपए और पचास पैसे, इसका दूसरा resistence छह सौ पच्चीस रुपए और पचास पैसे और इसका तीसरा resistence छह सौ इकतालीस रुपए और साठ पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा पाँच सौ अठहत्तर रुपए और तीस पैसे, इसका दूसरा support होगा पाँच सौ चौवन रुपए और सत्तर पैसे और इसका तीसरा support होगा पाँच सौ तैंतीस रुपए और पच्चीस पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा तीसरा stock Tata consumer products limited है। ये स्टॉक शुक्रवार 12 अप्रैल 2024 को एक हजार एक सौ उनचास रुपए और पैंतालीस पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में तीन दशमलव शून्य चार परसेंट यानी कि तैंतीस रुपए और नब्बे पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक हजार दो सौ उनहत्तर रुपए है और बावन वीक लो छह सौ छियानवे रुपए और पैंतालीस पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार तिरासी रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence एक हजार एक सौ सड़सठ रुपए और तीस पैसे, इसका दूसरा resistence एक हजार दो सौ सोलह रुपए और साठ पैसे और इसका तीसरा resistence एक हजार दो सौ छियासठ रुपए और पच्चीस पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा एक हजार चौरासी रुपए और पचपन पैसे, इसका दूसरा support होगा एक हजार उन्नीस रुपए और बीस पैसे और इसका तीसरा support होगा नौ सौ पैंतालीस रुपए और साठ पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है।
डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बियरिश नजर आ रहा है। तो आने वाले समय में यह स्टॉक किसी भी दिशा में जाते हुए नजर आ सकता है। इसीलिए आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा चौथा स्टॉक Bharti Airtel लिमिटेड है। ये स्टॉक शुक्रवार 12 अप्रैल 2024 को एक हजार दो सौ पच्चीस रुपए और पचपन पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में दो दशमलव नौ शून्य परसेंट यानी कि चौंतीस रुपए और पचपन पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई एक हजार दो सौ पैंतालीस रुपए है और बावन वीक लो सात सौ बावन रुपए और पचपन पैसे है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार एक सौ तिरासी रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence एक हजार दो सौ चालीस रुपए और पैंतीस पैसे, इसका दूसरा resistence एक हजार दो सौ सतहत्तर रुपए और पांच पैसे और इसका तीसरा resistence एक हजार तीन सौ दस रुपए और सत्तर पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा एक हजार एक सौ पचासी रुपए और बीस पैसे, इसका दूसरा support होगा एक हजार एक सौ छियालीस रुपए और दस पैसे और इसका तीसरा support होगा एक हजार एक सौ छह रुपए और पचानवे पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से भी ये स्टॉक बुलिश ही नजर आ रहा है। तो आने वाले समय में यह स्टॉक और भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है। फिर भी आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। तो इस हफ्ते का हमारा पांचवां stock Mahindra and Mahindra limited है। ये स्टॉक शुक्रवार 12 अप्रैल 2024 को दो हजार सत्तर रुपए और पचानवे पैसे पर बंद हुआ है, जो पिछले हफ्ते के तुलना में दो दशमलव आठ छह परसेंट यानी कि सत्तावन रुपए और पैंसठ पैसे बढ़ा है। स्टॉक का बावन वीक हाई दो हजार एक सौ आठ रुपए और साठ पैसे है और बावन वीक लो एक हजार एक सौ छियानवे रुपए है। स्टॉक ने हाल के दिनों में एक हजार सात सौ नवासी रुपए के आसपास support लेने के बाद अप मूव दिखाना शुरू किया था। अब जो इसका अप साइड levels निकल के सामने आ रहा है वो है इसका पहला resistence दो हजार एक सौ नौ रुपए और अस्सी पैसे, इसका दूसरा resistence दो हजार एक सौ छप्पन रुपए और नब्बे पैसे और इसका तीसरा resistence दो हजार दो सौ छह रुपए और पचानवे पैसे। अगर यह स्टॉक अपना अप मूव कंटिन्यू रख पाता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी ऊपर जाते हुए नजर आ सकता है।
और अगर ये स्टॉक इस लेवल से नीचे की तरफ जाता है तो इसका पहला support होगा दो हजार बारह रुपए और साठ पैसे, इसका दूसरा support होगा उन्नीस सौ तिरपन रुपए और पचहत्तर पैसे और इसका तीसरा support होगा एक हजार आठ सौ इक्यानवे रुपए और नब्बे पैसे। अगर यह स्टॉक यहां से डाउन साइड मूव करता है तो आने वाले समय में यह स्टॉक इन levels को भी टच करते हुए या फिर इससे भी नीचे जाते हुए नजर आ सकता है। डेली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बेयरिश होता हुआ नजर आ रहा है और वीकली टाइम फ्रेम के हिसाब से ये स्टॉक बुलिश नजर आ रहा है, तो आने वाले समय में यह स्टॉक किसी भी दिशा में जाते हुए नजर आ सकता है। इसीलिए आपको इस स्टॉक में थोड़ी सी सावधान रहने की जरूरत है, क्योंकि इस स्टॉक में अब प्रॉफिट बुकिंग की संभावना बढ़ती हुई नजर आ रही है। दोस्तों, यह वीडियो केवल और केवल एजुकेशनल पर्पस के लिए है, इनमें कोई बाई, सेल या होल्ड की सलाह नहीं है। आपको व्यापार करने से पहले अपने वित्तीय सलाहकार से परामर्श करने की सलाह दी जाती है। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, हम मिलेंगे हमारे अगले वीडियो में, तब तक के लिए अलविदा।